आज हमारे जबान अरोनाचल को चाइना के कंट्रोल में जाने से रोकने में जुटे हुए और हम में से ही कुछ लोग कहते हैं कि अरोनाचल तो चाइना का हिस्सा है दो दिन पहले इस यूट्यूबर ने जो किया उससे मैं genuinely परेशान, शर्मिन दा हूँ, गुस्सा हूँ Here's the full story अरोनाचल प्रदेश के एक MLA ने हमारे PM को एक request की थी कि Battlegrounds नाम का जो game है वो भारत में launch ना करें उनका opinion शायद सही हो सकता है, शायद गलत हो सकता है लेकिन पारस ने अपने YouTube चैनल पर इसका जो reaction दिया, वो definitely problematic है एक तो पहले इनकी photo देखुआ, मैं इनकी photo दिखाता हूँ आपको ये आपको इंडिया के लग रहे हैं? सही सही बताना कमेंट करके मेरी वीडियो जितने भी बंदे देख रहे हैं आप मैं को बताना ये मुझे, मुझे तो नहीं लग रहा कि भाई ये इंडिया के हैं बाकि उसके बाद इनकी banner वाली photo भी देख लेते हम इसमें भी मुझे एक भी इंडियन नहीं लग रहा अब शायद अरुनाचल परदेश के बंदे ही ऐसे दिखते हूं मुझे नहीं पता मैं कभी मिला नहीं उन से और यहाँ पर मुझे अरुनाचल परदेश दिख क्यों नहीं रहा भाई? कहा गया? किदर को गया? कि लोगों को चाइनीज कहना तो आम बात है, सब लोग कहते हैं यह स्टेटमेंट्स काफी रीजिन्स के लिए प्रोब्लमाटिक है, रेसिस्ट हैं और सिर्फ अरुनाचल के उस लीडर पर नहीं अरुनाचल पर और पूरे भारत पर एक परसनल अटाक है पारस ने बाद में एक अपॉलजी वीडियो भी बनाया है बट I don't think he understood the gravity of the situation इंडियन पीनल कोड के section 124A 153A 5052 के अंडर case file हो और उसे पुलीस ने उसके घर से हिरासत में भी लिया I'm sure के law एक fair action लेगा लेकिन क्या फरक परता आज पारस सातल सारस होगा जब तक हमारी सोच नहीं बदलती तब तक भारत नहीं बदले लेकिन आज मुझे इस platform के थूँ इस वीडियो के थूँ आपस एक important बात करें अगर आपको मेरी बात समझती है अच्छी लगती है तो इसे हर भारत वासी तक महुचाने में मेरी गल्पीज़ ताकि ये गल्ती वापस नहीं बात simple है नौर्थीज भारत का एक हिस्सा है और ये देश जितना मेरा है उतना ही उनका भी है लेकिन ये सीधी बात कुछ लोगों को समझ में नहीं आती क्योंकि वो सोचते हैं कि नौर्थीज ने भारत को दिया ही क्या है misinformation, racism और alienation को अगर defeat करना है तो नौर्थीज को खुले दिल से अपनाना होगा So let me tell you one by one की नौर्थीज ने भारत को क्या लिया Assam Assam है इसलिए भारत में काजिरंगा national park है ये पूरे भारत में सिर्फ एक ही जगह है जहां ये one horn rhino पाया जाता है और सिर्फ भारत का ही नहीं पूरे दुनिया का largest one horn rhino population Assam है आप चाय तो पीते होंगे आप नहीं तो आपके घर में कोई ना कोई तो चाय पीता होगा भारत का 52% चाय Assam से आता है आधे से जादा यानि नौर्थीज नहीं तो चाय नहीं मेखालय है इसलिए एशिया का सबसे cleanest village भारत में मेखालय में secret forest होता है जहां बाहर की कोई भी वस्तू आ नहीं सकती और वहां की एक भी वस्तू बाहर जा नहीं सकती locals मांता है कि nature भगवान का रूप है और वो जंगल की पूझा करते हैं उन्हें protect करते हैं इसलिए मेखालय में इतने घने जंगल है अगर 39 नहीं तो ये हरियाली भी नहीं त्रिपुरा नहीं तो RD Bormen नहीं RD और SD Bormen भारत के legendary music composers है आपने नहीं तो आपके माता पिता ने उनके गानों पर dance जरूर किया हुआ त्रिपुरा नहीं तो Olympics में भारत नहीं दीपा करमाकर भारत की पहली female gymnast है जिन्होंने 2016 के Summer Olympics में भारत को represent किया Commonwealth Games में Asian Gymnastic Championships में उन्होंने भारत के लिए medals भी लाए अगर 39 नहीं तो ये medals भी नहीं मनिपुर नहीं तो मेरी कॉम नहीं मेरी कॉम के पास boxing में international level पर 13 gold medals है वो 3 बार World Amateur Boxing Championship रह चुकी है जो कि एक world record है Feminism और मनिपुर का एक नाता है इंफाल में एक ऐसा market है जो सिर्फ एक women's only market है अगर North East नहीं तो feminism की ये examples भी नहीं पूरे भारत में Mizoram एक ही ऐसा state है जिसका 90% से भी जादा land forest में covered और तो और Mizoram में ऐसे दुकान है जो सिर्फ ट्रस्ट के basis पर चलते हैं वहाँ कोई shopkeeper नहीं होता लोग आते हैं, चीजे लेते हैं और पैसे रख कर जाते हैं North East नहीं तो ये unbelievable culture नहीं दुनिया की spiciest चरी भूठ जलो कि या नागा लैंड में पाई जाती है ये नजारे येरोप के नहीं भारत के हैं Khonoma village एशिया का पहला green village है यहाँ सदियों से hunting चली आती थी लेकिन ये एक ecologically sensitive area है जब यहाँ के locals को पता चला कि यहाँ की wildlife हंटिंग के वज़े से extinct हो सकती है तब उन्होंने खुद से ये practice रोक दी लोग कहते हैं कि भारत के लोग ठिक स्कल्ड होता है उनके दिमाग में बात घुसती नहीं लेकिन इस गाओ के लोगों ने उन्हें गलत साबित किया है Northeese नहीं तो ये नजारे नहीं Sikkim एक completely organic state है यहाँ पर कोई chemical fertilizers या pesticides यूज़ नहीं करता सब naturally growth है Plus Sikkim में single use plastic भी band है हमारे football team के नजाने कितने players including captains Sikkim से आता है यानि अगर Northeese नहीं तो football नहीं कितना भी try कर लू ये list पूरी नहीं होगी और इस बात की मुझे खुशी है आप मुझे बताईए कि मैंने क्या miss out किया Northeese के बारे में comments में मुझे बताईए लेकिन वहाँ के लोग पूरी तरह से भारत के हैं कहते हैं जब एक बार चाइना ने अरुनाचल पर हमला किया तो वहाँ के villagers ने घर के बरतन लिये और चाइना के अगेंस भारत को defend किया और क्या proof देना होगा Northeese को ये बताने के लिए कि भारत उनका भी देश है तो जब कोई कहता है कि just because ये states भारत के एक कोने में just because वहाँ के लोग थोड़े से अलग दिखते just because वो खुद इन beautiful states के बारे में और वहाँ के beautiful लोगों के बारे में हमारे सामने आया है हमें दिखा है लेकिन एसी कई बाते होती है जो हम तक पहुशती नहीं पिछले साल lockdown के समय करनाटका में एक नौर्थीज की लेडी को दुकानदार ने दुकान में लेने से ही इंकार कर दिया क्योंकि उसके हिसाब से वो एक Chinese वायरस भारत से नहीं है प्लीज याद रखिए कि हमारा ये वीडियो पारस पर पोर्सनल अटक करने के लिए नहीं है हमारा objection mentality से और शायद ये mentality और भी कई लोगों है ये YouTuber हमारे समाज का एक आईना एक ऐसा समाज जहां पर casual racism चलता किसी के appearance से उन्हें चिंकी, नेपाली, Chinese हाका नूडल कहना चलता उनके मन में देश के लिए कितना भी प्यार हो लेकिन जान बूच कर उन्हें हमसे दूर रखना चलता culprit ये culture है जो हमें एक line draw करना सिखाता है और हमारे ही लोगों को हमसे पराया करता 2019 में हमने हमारे 100 reasons to love India की शुरुवात नौर्थीज से की दी क्योंकि हमें दिखाना था कि भारत का culture कितना unique है, कितना different है नौर्थीज में जब हम थे तब सिर्फ और सिर्फ हमें प्यार ही मिला अगर आप भी नौर्थीज जाएंगे तो वहां के लोग आपको खुले दिल से ही अपनाएंगे तो अगर आपको हमारी बातों में दम लगा तो इस वीडियो को शेर कीजे क्योंकि ऐसे incidences कम होने के लिए लोगों को remind करना जरूरी है कि ये सब ये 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 सब भारत को नौर्थीस ने दिया है आज इस वीडियो के थुरू मुझे आप से कहना है कि अल्रेड़ी foreign powers हमारे टुकडे करना चाहती है अगर हम अंदर से ही खोकले होने लगे अपने ही लोगों को दूर करने लगे तो उनका काम तो आसान हो जाए कभी ना कभी तो एक casual racism भूखना ही हो एक दम से नहीं तो एक-एक से ही सही क्योंकि एक के करने से क्या फरक पड़ता है लेकिन एक-एक के करने से बहुत फरक पड़ता है और इन दोनों लाइन में सिर्फ एक का फरक है और तो एक वाराँ पड़ता है